अस्सलाम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. खूबसूरत सी सुबह है, ग्रीनरी है और आपके आसपास ही है, तो बहुत अच्छा लगता है इस ग्रीनरी को देखकर। किसी पार्क साइड में जब आप जाएंगे तभी जाएंगे, लेकिन इस तरह से आसपास पौधों के रहेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। तो ये ज़्यादातर प्लांट्स हमारे कबाड़ में ही लगे हुए हैं। इस तरह से घर के ही डब्बे, बाल्टी, पुराने टूटे टब, साइकिल की बास्केट, सब कुछ इस्तेमाल करके आप एक अच्छा सा गार्डन बना सकते हैं और बहुत ही कम जगह में प्लांट्स लगा सकते हैं। तो यहाँ पर आज मैंने एक और जुगाड़ की है और वो ये है thermocol box. ये हर किसी के घर में पड़ा होता है और ये यहाँ से टूटा हुआ है, तो ड्रेनेज होल बनाने की ज़रूरत हमें नहीं पड़ेगी। तो मैंने मिट्टी इसमें तैयार करके रख दी थी, ये देखिए। तो ये एक वेल ड्रेन सॉइल है, जब भी हम बनाते हैं और एक्स्ट्रा बच जाती है तो किसी भी बॉक्स में, प्लांटर में भर कर उसको रख देते हैं, तो अपने आप ही यहाँ पर कुल्फ़ा जम गया है, ये देखिए। लेकिन इस तरह पौधे जमते हैं, मिट्टी भर के रख दीजिए तो आपको ये प्रूफ हो जाता है कि ये मिट्टी अच्छे से तैयार हो चुकी है। तो आज हम इसको थोड़ा सा डेकोर करने के बाद इसमें प्लांट एटलीस्ट लगा ही देंगे। तो चलिए इसमें लगाते हैं पेंट। तो ये रहा पेंट, इसके ढक्कन को मैंने खोल लिया है। इनेमल पेंट है, लोहे वगैरह में जो करते हैं, और इसी से हम इसको डेकोर कर देंगे। तो फैब्रिक का एक कॉटन का टुकड़ा ले लीजिए और बस इस तरीके से डिप कीजिए इसमें और इसको पेंट कर दीजिए। तो हम कर लेते हैं पेंट और फिर मिलते हैं आपसे। इस तरीके से पूरे चारों तरफ मैंने पेंट को लगा दिया हुआ है और ये जैसे ही लगा रहे हैं वैसे वैसे ये सूखता भी जा रहा है। तो वाइट भी अच्छा लगता है, लेकिन ये कलर होने के बाद थोड़ा सा और अच्छा लगने लगता है। और फिर इसके बाद हम इस पर थोड़ी सी डिज़ाइन भी डाल देते हैं, बाद में पौधा लगा देंगे। तो ये किस चीज़ का कंटेनर है फ्रेंड्स? ये है वो इमरजेंसी लाइट आती है ना, जिसमें टॉर्च वगैरह, तो ये उसका बॉक्स था, पड़ा था, तो मैंने सोचा कि चलिए इसमें प्लांट्स लगा लेते हैं। तो दूसरा मैं एक एक्रिलिक कलर ले रही हूँ, ब्लू कलर, और इससे मैं इस पर डॉट डॉट्स डाल देती हूँ। ज़्यादा डिज़ाइनिंग करना मुझको समझ में नहीं आता है, इसलिए कि पौधा जब बढ़ता है तो वो नीचे आता है और फिर उसके बाद प्लांटर दिखता ही नहीं है। और मैं तो इसमें ऐसे प्लांट्स लगाऊंगी जो कि छोटी जड़ें वाले हों और परमानेंट हों, ताकि बार बार इसकी गुड़ाई वगैरह ना करनी पड़े, खाद ना देनी पड़े। तो ऐसे ही प्लांट लगाऊंगी। तो आप समझ गए होंगे कि मैं इसमें कौन से प्लांट लगाऊंगी, अभी मैं आपके साथ शो करूंगी। मिट्टी देखिए, मैंने इसमें वेल्डन सॉइल तैयार की, यानी कि रिवर सैंड, कंपोस्ट और सॉइल। इन तीनों चीज़ों को मिलाकर मैंने इसमें मिट्टी भरकर तैयार की। अब हम इसमें पर्सलेन लगाएंगे। ये जो पर्सलेन है या मॉस रोज़ इसमें आप लगाएंगे तो फ्लावरिंग इस टाइम बहुत अच्छा टाइम है, तो कटिंग से इसको लगाना बहुत ईजिली होता है। खिले हुए फूल को भी मैं इसमें लगा देती हूँ तो ये भी लग जाते हैं और इसमें दो दिन में ही डेवलप हो जाती हैं रूट्स और आराम से ये पौधा लग जाता है। इसकी कटिंग कभी नहीं मरती है। तो बस किसी भी कील या लकड़ी की हेल्प से मैंने मिट्टी को हल्का हल्का होल बना लिया इस तरह से और बस इसकी स्टेम लेंगे, नीचे से थोड़ी सी पत्तियों को रिमूव कर देंगे और इसमें लगा देंगे। वैसे अगर आप पत्ती ना भी रिमूव करें, ऐसे ही खोद के थोड़ा सा लगा देंगे तो भी लग जाती है। इसके अलावा आप कौन सा लगा सकते हैं? मैक्सिकन पिटूनिया, इसको भी कटिंग से लगाइए। ये देखिए देसी पिटूनिया है और इसकी पर्पल कलर के फूल बहुत खूबसूरत लगते हैं। इसके अलावा आप लगा सकते हैं पेरीविंकल यानी कि विनका सदाबहार, ये वाइट कलर, तो इसमें तीन कलर के फूल हो गए, पर्पल, वाइट और जो अपना पर्सलेन है इसमें तो मल्टी कलर के फूल खिलते हैं। और साथ में प्यारा सा कंटेनर कितना खूबसूरत लग रहा है, सच में मुझे तो बहुत खूबसूरत लग रहा है। अगर आपको भी लग रहा हो तो लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और इसमें मैंने कर दी है वाटरिंग। अब ये देखिए प्यारा सा पड़ा हुआ सा एक कबाड़ और गार्डन में रखने के बाद थोड़ा सा डेकोरेट करने के बाद अब इसमें प्लांट बहुत अच्छे से चलेगा। और thermocol के जो बॉक्सेस होते हैं ना, वो प्लांट्स को बहुत अच्छे से चलाते हैं क्योंकि ये धूप में गर्म नहीं होते हैं। तो इसके साथ ही हम लेते हैं विदा, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Enjoy this video.